ह्सी में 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 चेप्टर 30 गोस्लोग क्वेशिन नूमर 15 अ लोंग सिलेंट्रिकल वायर केसे पोजिटिव चार्ज अफ लीनियर चार्ज देंसेटी 2 इंटेंट की पार मीनस 8 कॉलंब पर मिटर एन इलेक्ट्रों जिवोल अराउंड इन इस सार्कुलर पाथ अंडर दे इंफ्लेंस ऑफ अट्रक्टिव एलेक्रोस्टेटिक फोर्स फाइंड दे कानेटिक एनरजी ओफ इलेक्ट्रों नोट देट इन इट इस इंडिपेंड अफ रेडियस ओके तो यहां पर पूछा है कि क कितना होगा now कानेटिक इनरजी ओफ इलेक्ट्रों कितना होगा देखो सबसे पहले जब सर्कुलर मोशन कर राए तो यहां पर कोई सेंटिप्ड्रफोस्ट पोइड करने वाला उना ची і और सेंटिप्ड्रफोस कॉन प्राइड कर रहा यहां पर अलोक्तुर्डश्यक्ट्र इन्टू इलेक्ट्रिक फिल्ड और यह होता mv square by r आपका centripetal force राइट हमें find करना है kinetic energy तो आप एक काम कोरें दोनों को 1 by 2 से multiply कर दो तो यह 1 by 2 mv square तो अपना kinetic energy हो जाएगा यानि 1 by 2 mv square is equal to kinetic energy बहुत सकता हूँ kinetic energy is equal to r इससे multiply हो जाएगा यह 1 by 2 q e r यह आ जाएगा अब देखो यहाँ पर हमें electric field चाहिए electric field अपन question number 14 में already find कर चुके कितना आता है e is equal to lambda by 2 pi r epsilon 0 question number 14 में हमने किया था e is equal to lambda by 2 pi r epsilon 0 तो यहाँ पर e की value पूट कर दो e की value पूट करता है यहाँ पर 1 by 2 यह q of e है charge of electron और e होगा lambda by 2 pi r epsilon 0 और यह r तो r r cancel out हो गया r r cancel out हुआ तो अपना answer आया q by 4 pi epsilon 0 और q e है और lambda यह आ गया यह आपका kinetic energy है अब यहाँ पर 1 by 4 pi epsilon 0 क्या होता है यह होता है k तो k q e into lambda बहुत सकते है कि कितना 9 into 10 की power 9 charge of electron 1.6 into 10 की power minus 90 lambda अपने को given है 2 into 10 की power minus 8 इसको solve करेंगे तो अपना answer आएगा क्या answer आएगा 2.88 into 10 की power minus 17 joule यह kinetic energy होगी है 1 2 2 2 3 4